Hey guys, welcome to my channel, my name is Priyadogran and I'm back again with another video. So, एक अच्छी opportunity निकल के आ रही है Microsoft की तरफ से, आप सभी students के लिए चाहे आप 1st year में है, 2nd year में है, 3rd year में है, आपको यहाँ पर internship offer की जा रही है Microsoft की तरफ से, जहाँ पर आपको direct mentorship मिलेगी, जो Microsoft के officials होते हैं उनकी तरफ से, आपको free training उनकी तरफ से provide की जाएगी और बहुत ही अच्छे perks और benefits आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, सो मैं आज की इस वीडियो में आपको मैं complete details बताऊंगी किस तरह से आप इसके लिए apply कर सकते हैं, कौन-कौन लोग इसके लिए eligible रहेंगे, particularly कौनसी stream eligible रहेगी और सारी details इस internship से related, सो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मैं यहाँ पर यह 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 जोपटे हुई है, May 20th 2021 मतलब recently update हुई है किन किन लोगों के लिए है आप देख सकते हैं engineering जो कर रहे है particularly उन लोगों के लिए ये जो है वो internship निकल कर आ रही है बात करते हैं location की कौन सी location से आपको पूरी तरह से guidance मिलेगी so it will be from Hyderabad हैदराबाद location से आपके mentor रहेंगे और वही आपको यहाँ पर पूरी तरह से training provide करने वाले है responsibility की बात करते हैं so responsibility में आपकी basically जो भी एक team lead के अंदर as a assistant काम करते हैं उदनी की तरह आपको भी यहाँ पर perform करना है कोई भी task अपको दिये जाएंगे planning करनी है design करना है implement कैसे होगा वो task so हर एक step by step implementation तक आपको ही यहाँ पर perform करना है आपको अपनी customer की requirements समझनी है फिर उस requirement के according कैसे आपको project को plan करना है, उसको optimize करना है, उसको design करना है, उसको implement करना है ये सारे steps आपको ही follow करने होंगे और ये चीजें आपको पहले सिखाए जाएंगी फिर आपको यहाँ पर implement करनी है qualification की अगर मैं बात बताओं तो qualification यहाँ पर बांगी गई है कि आपको graduation के अगर आप first, second, third year में हैं तो आप इसके लिए eligible रहेंगे minimum you have to maintain seven and above CGPA है अगर course की बात की जाए तो अगर आप B.Tech, B.E. कोई भी dual degree कर रहे हैं तो आप इसके लिए eligible रहेंगे बाकी अगर मैं branch की बात बताओं तो branch कोई भी हो जाए mechanical हो, civil हो, electronics हो, ECE हो, CSE हो कोई भी यहाँ पर stream होगी आप सभी के सभी इसके लिए eligible है बाकी एक यहाँ पर condition यह भी है कि आपकी कोई भी backlogs नहीं होनी चाहिए आपकी कोई supplies नहीं होनी चाहिए so make sure कि अभी तक आपका record जो है वो अच्छा साफ सुत्रा चल रहा है और साथी साथ आपको यहाँ पर एक अच्छा hold होना चाहिए आपके coding में, आपको CS fundamentals के बारे में बता होना चाहिए coding principles के बारे में बता होना चाहिए because यह चीज यहाँ पर required है so बहुत अच्छा मौका है आपके पास अगर benefits and perks की में बात करूँ so आपको मौका दिया जाएगा अगर आप इस internship में participate करते हैं आपको इनकी तरफ से products और services जो launch की जाती है हो सकता आपको उसमें discounts मिल जाए और यहाँ पे आपको opportunities दी जाएगी Microsoft के जो भी trainer होते हैं और जो officials होते हैं उनके साथ बात करने का उनके साथ network बिल्ड करने का और और भी लोगों के साथ connection और network बिल्ड करने का बेसिकली जो भी इनकी तरफ से नएने programs launch की जाते हैं उनमें भी आपको यहाँ पे vouchers और discount coupon code आपको मिल सकते हैं तो इससे जादा और क्या चाहिए 1st, 2nd, 3rd year के students अभी figure out ही कर रहे होते हैं कि हम क्या करें life में तो आपके लिए बहुत अच्छा मौका है Microsoft के साथ जुड़िये इस internship को कीजे आपको Microsoft की तरफ से जो एक work culture होता है उसके बारे में भी आपको समझ लग जाएगी because MNC में अगर आप सोच रहे हैं अपना career बनाने की तो आपको work culture के बारे में पता होना चाहिए तो चलिए ये तो रही details की बात अब हम देखते हैं कि किस तरह से हम इसके लिए apply कर सकते हैं तो आपके पास यहाँ पर apply now का button दिया गया है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे login sign up process सारा हो जाएगा तो आप यहाँ पर अपनी application के साथ continue कर सकते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पहले step में अपना resume upload करना है then after resume के बाद आपके पास यहाँ पर आपकी contact details पूछी जारी जैसे first name, middle name, last name आपका email id क्या है, phone number क्या है उसके बाद आपके पास यहाँ पर आपका address पूछा जा रहा है आप अपना address, city, state, country के बारे में बता सकते हैं अगर कोई website आप manage कर रहे हैं अभी तक तो उसके बारे में भी आप information दे सकते हैं उसके next step में आपके पास यहाँ पर आपस experience पूछा जा रहा है company का क्या नाम है, job, अगर आप currently काम कर रहे हैं तो क्या काम कर रहे हैं, उसके बारे में आपको details यहाँ पर देनी है then after आपको अपनी education details देनी है अभी तक आपने जितने भी schooling की है, तो वो कहां से की है तो आप यहाँ पर अपनी details दे सकते हैं, आप अगर bachelor degree कर रहे हैं तो वो कहां से कर रहे हैं, उसके बारे में भी आपको information यहाँ पर देनी होगी after आपको यहाँ पर अपनी additional information देनी है अगर आपको किसी particular area में expertise है, तो वो आप यहाँ पर बता सकते है और अगर आपने कोई काम किया हुआ है, तो आपके samples, work samples जो है, वो भी आप यहाँ पर attach कर सकते है तो यह सारी details देने के बाद, आप continue with application कीजे और यहाँ पर आपकी जो है, वो एक seat जो है, वो book हो जाएगी बागी का जितना भी process होगा, वो आपके साथ आपकी email ID पर share कर दिया जाएगा So make sure आप अपनी email ID यहाँ पर अच्छे से fill out कीजे, कोई उसमें spam नहीं होना चाहिए बात आगे वाले procedure की, तो वो आपके साथ time to time update कर दिया जाएगा So I hope आपके पास अभी कोई query नहां रहेगी हो, in case अगर आपको कोई doubt है, कोई query आप पूछना चाहते हैं, नीचे comment section में पूछिए या आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं मेरे whatsapp group में और मेरे telegram चानल पे